हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आप सभी का आज के बहुत इंपॉर्टेंट सेशन में। आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं अगेन प्रीवियस ईयर पेपर को, और ये जो पेपर है ये है 2021 का आपका reet का एग्जाम। तो 2021 में आपका जो सितंबर पे पेपर हुआ था उसमें लेवल 1 में हम यहाँ पे लैंग्वेज 2 के सेक्शन को आज कवर करेंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि कल मैंने 2017 का पेपर आप लोगों से डिस्कस किया एंड आज का जो पेपर है ये 2021 लास्ट ईयर का पेपर है, तो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है ये पेपर, because ऐसा ही पैटर्न जो है आपको एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेगा। और यहाँ पर जितने 30 क्वेश्चन पूछे गए थे इनको हम एनालिसिस करेंगे और इनको हम देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन आपके पेपर में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन जो है वो किस प्रकार से पूछे गए थे। तो चलिए फिर सेशन की शुरुआत करते हैं। एंड आप telegram group से ज़रूर जुड़िएगा, मैं वहाँ पे नोट्स एंड पीडीएफ को शेयर करती हूँ। इसके अलावा अगर आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है reet के लिए अभी इस समय पे, तो आप मेरी टेस्ट सीरीज को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर मैं ऑलरेडी यूनिट वाइज एंड जो फुल लेंथ टेस्ट है वो मैं अपलोड कर रही हूँ। यहाँ पे आपके डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे, तो आप में से जितने एस्पिरेंट्स लैंग्वेज 2 की तैयारी कर रहे हैं ज़रूर इस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करें। आप मेरी Android application Shilpi Dwivedi download कर सकते हैं प्ले स्टोर से, एंड यहाँ पर आपको जो भी टेस्ट सीरीज है वो उसमें आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड होंगी, चाहे वो मॉक टेस्ट हो, चाहे वो यूनिट वाइज टेस्ट हो, चाहे वो वीडियोज़ हो, ठीक है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप ऊपर दिए गए नंबर पर चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे जो भी जानकारी होगी वो मैं आपसे डिस्कस कर लूँगी। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में चेकआउट ज़रूर करना, मैं लिंक कमेंट में दे दूंगी सभी का, वहाँ से जाके ज़रूर आप चेकआउट करिएगा। चलिए फिर फाइनली अब क्लास की शुरुआत हम करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। ध्यान से सुनिएगा, हर क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर सबसे पहले एक पोएम छोटा सा पूछा गया था, बहुत ही शॉर्ट सा, और इस क्वेश्चन में आपसे राइम स्कीम पूछा गया है। तो राइम स्कीम का सिंपल सा है कि आप लास्ट वाले वर्ड्स को देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे वुड, बोथ, could, तो वुड हो जाएगा ए, बोथ हो जाएगा बी, तो अलग है। वुड और कुड ये दोनों सेम है, तो ए बी ए और ग्रोथ, तो ग्रोथ जो है वो आप देखेंगे कि वुड से, बोथ से और कुड से, तीनों से अलग है, तो इसका डी होगा। तो ए बी ए डी, तो ए बी ए डी किसी भी ऑप्शन में नहीं है, इसीलिए इस क्वेश्चन में क्या दिया गया था, बोनस अंक दिए गए थे। तो ये क्वेश्चन जो है देखा जाए तो गलत है, इसके ऑप्शन जो है वो रॉन्ग थे, तो यहाँ पर बोनस दिया गया। सही राइम स्कीम इसकी होनी चाहिए A B A D, because जो ग्रोथ है वो बाकियों से किसी भी वर्ड से मेल नहीं खाता है। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, राइम स्कीम निर्धारित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, dash I dash give him an answer if he had asked me. Second question में आपसे पूछा गया था कि यहाँ पर कौन सा मॉडल जो है अप्रोप्रिएट होगा।
Can, may, could या माइट। तो इस प्रश्न में आपसे जो मॉडल ऑक्सिलरी से क्वेश्चन आया था, इसमें भी क्या दिया गया था, इसमें भी बोनस अंक दिए गए थे, ठीक है, because यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है ऑप्शंस में। I can give him an answer if he had asked me, ये तो पास्ट फॉर्म में पूछा गया है, तो यहाँ हम माइट भी यूज कर सकते हैं या हम कुड भी यूज कर सकते हैं, तो यहाँ पे बोनस अंक इसको दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, choose the alternative which expresses the meaning of idiom और फ्रेजेस इन अंडरलाइन सेंटेंस। अब यहाँ पर इस इडियम का मीनिंग आपसे पूछा गया था, यहाँ पे जो इडियम है वो पूछा गया है टू गिव कोल्ड शोल्डर, ठीक है। तो the cold shoulder का मतलब क्या होता है कि किसी को इग्नोर करना या किसी से अनफ्रेंडली बिहेवियर करना, किसी को जानबूझ के इग्नोर कर देना या किसी से अनफ्रेंडली आप जब व्यवहार करते हैं या किसी को बेसिकली ध्यान ना देना, किसी की तरफ इग्नोर करना टोटली, वहां पर हम यूज करते हैं the cold shoulder. तो यहाँ डी हो जाएगा इसका करेक्ट। नेक्स्ट है which literary term refers to the problem और स्ट्रगल विद इन अ स्टोरी। अब यहाँ स्टोरी में कोई भी प्रॉब्लम है या कोई भी स्ट्रगल है उसको क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे प्रॉब्लम और स्ट्रगल को कहा जाता है कंफ्लिक्ट। कंफ्लिक्ट जो है वो कैरेक्टर्स के बीच में होता है ज्यादातर। जो कैरेक्टर है, दो कैरेक्टर है या दो से ज्यादा कैरेक्टर है, उनके बीच में कंफ्लिक्ट होता है। जैसे प्रोटैगनिस्ट जो मेन कैरेक्टर है और जो एंटागनिस्ट है, इन दोनों के बीच में कंफ्लिक्ट हो सकता है। कंफ्लिक्ट को हम इंटरनल और एक्सटर्नल भी बोलते हैं, ठीक है। एक होता है इंटरनल कंफ्लिक्ट, इंटरनल जो एक व्यक्ति के अंतर मन में चल रहा है, जो अंदर अंदर चल रहा है, और एक होता है एक्सटर्नल। एक्सटर्नल का मतलब क्या है? जो बाहरी तत्वों से प्रभावित है। तो ये दो प्रकार के कंफ्लिक्ट मेन होते हैं। बाकी ड्रामा आपको पता है ड्रान वर्ड से आया है और टू do और टू एक्शन होता है जिसको परफॉर्म किया जाता है इन फ्रंट ऑफ ऑडियंस। और यहाँ पर जो क्लाइमैक्स है वो क्या होता है, जो एक एक्सट्रीम पॉइंट होता है किसी भी ड्रामा स्ट्रक्चर में, क्लाइमैक्स आता है, ठीक है, जहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है, जो टेंशन है वो रीच पर है, तो उसे हम क्लाइमैक्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे प्रॉब्लम और स्ट्रगल पूछा गया है तो कंफ्लिक्ट आंसर इसका होगा। आगे है a form of drama that is intended to amuse and that ends happily. अब दो यहाँ पे आपके कीवर्ड इस क्वेश्चन में पूछे गए थे, एक तो एम्यूज हो गया। एम्यूज का मतलब क्या है कि टू एंटरटेन, किसी को एंटरटेन करना या जो मनोरंजक है, जो आनंददायक है, जो अच्छा है, एम्यूज है, और जो हैप्पीली खत्म हो रहा है, तो इसे हम कॉमेडी कहते हैं। ड्रामा के बहुत सारे टाइप होते हैं, जिसमें से पहला कॉमेडी, ट्रेजेडी होता है। ट्रेजेडी मतलब कोई भयानक, कोई भयावह, कोई भयानक है, कहाँ अंत जो है वो बहुत बेकार है, ठीक है। बायोग्राफी क्या होती है, किसी पर्सन की खुद जो लिखी गई है, किसी पर्सन के द्वारा, किसी दूसरे के द्वारा लिखा गया, ठीक है, बायोग्राफी। जैसे मैं किसी दूसरे के जीवन पे लिखूं तो वो बायोग्राफी हो गई। और आयरनी क्या होता है, ये आपका एक फिगरेटिव लैंग्वेज है आयरनी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे।
नेक्स्ट है with dash students come to see the test not as a punishment but as a useful feedback, the classmates work together for common intellectual welfare. अब यहाँ पे देखो कीवर्ड्स आपको क्या ध्यान रखना है कि पूछा गया है कि बच्चों की बात हो रही है, स्टूडेंट्स वो अपने टेस्ट को एज अ पनिशमेंट ना देख के एज अ फीडबैक देखते हैं, ठीक है। और यहाँ पे उनके कॉमन इंटेलेक्चुअल वेलफेयर की बात की जाती है, मतलब कि उनके इंटेलेक्चुअल को बेसिकली इसका बढ़ावा देना है। तो यहाँ पे बात हो रही है पीयर evaluation की, ठीक है। तो जहाँ पे पीयर evaluation है, क्लासरूम के अंदर बच्चे आपस में खुद का evaluation कर रहे हैं थ्रू वेरियस एक्टिविटीज, वो हमारा पीयर evaluation का पार्ट होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि what do you think about the two candidates in this election, this is an example of. अगर मैं आपसे ऐसा प्रश्न पूछूं कि आप इन दो कैंडिडेट के बारे में क्या सोचते हैं, दो कैंडिडेट है इनके बारे में आप क्या सोचते हैं, तो ये जो प्रश्न का प्रकार हुआ इसे हम ओपन एंडेड क्वेश्चन कहेंगे, because आप यहाँ पे अपने पर्सनल रिस्पॉन्स के आधार पर, ठीक है, जो आपका पर्सनल है, पर्सनल रिस्पॉन्स टाइप का क्वेश्चन है, या जो मैं जिसको बोलूँ कि डाइवर्जेंट है, ठीक है, डाइवर्जेंट टाइप का क्वेश्चन है, या मैं बोलूँ कि जो आउट ऑफ the box है, ठीक है, जहाँ पे बच्चा बहुत सारे आंसर्स आपको दे रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट। क्लोज एंडेड क्या होता है, जो थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड टाइप का होता है, या जो जिसको मैं बोलूँ कन्वर्जेंट होता है, तो कन्वर्जेंट टाइप के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं वो आपके क्लोज एंडेड होते हैं, जैसे वन वर्ड क्वेश्चन हो गया है ना, वो आपके कन्वर्जेंट है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है कि which test item consist of a stem, correct answer, key alternatives and distractors. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसको कहूंगी, पहले भी ऐसा प्रश्न आया हुआ है पेपर में। देखो पूछा गया कि कौन सा ऐसा टेस्ट है जहां पर एक स्टेम होता है। स्टेम का मतलब क्या होता है, जो आपका क्वेश्चन है उसे स्टेम कहते हैं। करेक्ट आंसर को हम कहते हैं की, ठीक है, और की अल्टरनेटिव क्या है, ऑप्शंस। अल्टरनेटिव का मतलब क्या है, ऑप्शंस। और यहाँ पे डिस्ट्रैक्टर्स क्या होते हैं, डिस्ट्रैक्टर का मतलब होता है जो आपके रॉन्ग ऑप्शन है, जो भी रॉन्ग ऑप्शन होते हैं किसी टेस्ट में वो आपके क्या होते हैं, डिस्ट्रैक्टर्स होते हैं। तो ये किसकी बात कर रहा है, ये बात कर रहा है एमसीक्यूज क्वेश्चन की, ठीक है। यहाँ पे बी हो जाएगा। जैसे आप ये वाला क्वेश्चन देखो, जो हम अभी क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 68 है। अब इसमें बताओ कि स्टेम क्या है। ये जो आप क्वेश्चन देख रहे हो ये हमारा स्टेम था, ठीक है, ये स्टेम है, राइट आंसर बी है इसका, तो ये इसका क्या हो गया, की हो गया, की अल्टरनेटिव हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। और बाकी जो गलत ऑप्शन है उनको हम कहते हैं डिस्ट्रैक्टर्स। तो ये जो भी पार्ट्स हैं एक एमसीक्यूज टेस्ट के वो आपको याद रखने हैं। आगे बढ़ेंगे, the remedial English in classes are very helpful for the students who are. जो रेमेडियल english क्लासेस है वो किन बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल है, तो इसका आंसर क्या होगा कि रेमेडियल क्लासेस हम उन बच्चों को देते हैं जो कहीं ना कहीं अनेबल हैं अपने अचीव गोल को, ग्रेड्स को अचीव करने में, या वो उन बच्चों से क्या है कहीं ना कहीं पिछड़े हैं जो उनके साथ क्लासरूम में हैं, अपने पीयर ग्रुप से जहाँ पे फार बिहाइंड है, उन बच्चों पे करते हैं, या कोई डिसेबल बच्चा है उस पर करेंगे।
या कोई बच्चा है जो एकेडमिकली बहुत ज़्यादा पुअर है, है ना, उस पर कर सकते हैं। किसी बच्चे को किसी स्किल को सिखाने की ज़रूरत है, किसी एबिलिटी को सिखाने की ज़रूरत है, उन बच्चों पे हम यहाँ पे कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे, फीडबैक is always, feedback हमेशा कैसा होता है, तो फीडबैक की बात हो रही है तो जब भी हम बात करते हैं ना फीडबैक, यानी आप किसी को प्रतिपुष्टि दे रहे हैं, तो ऑलवेज फॉर्मेटिव में आएगा। क्यों आएगा? क्योंकि देखो ऑब्जेक्टिव तो होगा नहीं, ऑब्जेक्टिव में तो आपका एमसीक्यूज टेस्ट हो गया, ट्रू फॉल्स हो गया, ये तो आपका प्रश्न का एक प्रकार है, ऑब्जेक्टिव टाइप के टेस्ट जैसे होते हैं, है ना, या वस्तुनिष्ठ जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पर एनुअल भी नहीं होगा, एनुअल में कोई चांस नहीं होता फीडबैक का। समेटिव में भी कहीं ना कहीं हम फीडबैक नहीं दे पाते, लेकिन फॉर्मेटिव में हम दे सकते हैं। आए दिन लगातार टीचर फीडबैक देता रहता है, जैसे रेमेडी कर रहा है, तो it is a part of formative assessment. ठीक है, आगे बढ़ेंगे। Which of the following contains same vowel sound. अब देखो इसमें सेम वॉवल साउंड आपको पहचानना था, सेम वॉवल वाले वर्ड्स कौन से हैं, तो bite, kite, site, bill, bell. अब बिल, बेल, बॉल, बॉल में ओ का साउंड है, बेल में ए का साउंड है ये वाला, और बिल में आई का साउंड है, ये गलत है। सी से सिक, सिक में आई का साउंड है ये वाला, से में ए, ए का है, ए ई ऐसे करके जो होता है, ठीक है, ए से, और सी में ई आई का ये वाला साउंड है। अब आप सबका ट्रांसक्रिप्शन देखिए, सबका ट्रांसक्रिप्शन अलग अलग है, ठीक है, तो ऐसे आपको पहचानना है। जैसे लाइक में ए आई, आई हो गया लाइक, ठीक है, ए आई का साउंड है इसमें। लुक में ये ऊ वाला, ठीक है, छोटा ऊ, और लक, लक में अ का साउंड है यहाँ पे, ठीक है, तो लक में ये वाला आएगा। तो यहाँ पे बाइट, काइट, साइट, आई, आई का साउंड है सब में, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है communicative approach in teaching of English has been practised and. अब देखो ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा इसको मैं कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन की कैटेगरी में रखूंगी, because बहुत ज्यादा इस क्वेश्चन पे कंट्रोवर्सी अभी भी जारी है, बट हम उस ऑप्शन के साथ जाएंगे अनफॉर्चुनेटली जो बोर्ड ने राइट माना है। तो बोर्ड ने इसको वैसे तो माना है China and Japan, but I am not agree, क्योंकि इसको ब्रिटेन और फ्रांस में किया गया था डेवलप, और काफ़ी सारे आप ऑथेंटिक किताबें देखेंगे वहाँ पे आपको ब्रिटेन पहले दिखेगा, फ्रांस पहले दिखेगा, बाद में चाइना जापान दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन मैं ऑथेंटिक आंसर के साथ ही जाऊंगी, फॉर जो आपका ऑफिशियल आंसर है उसमें चाइना और जापान को राइट माना गया है। अदरवाइज मैं फिर भी सहमत तो ब्रिटेन से ही रहूंगी, फिर भी फ्रांस एंड ब्रिटेन आपको स्टैंडर्ड बुक्स जो है उसमें आपको मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, which one is a challenge. अब देखो यहाँ पे आपसे ना चैलेंज पूछा गया था, तो इसको काफी लोगों ने रॉन्ग किया था इस क्वेश्चन को, because may be question को समझने में डिफिकल्टी हुई होगी। तो देखो आपको समझना है कि इसमें से कौन सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो प्रॉब्लम क्या है, रीजनेबल टाइम मैनेजमेंट आप कर रहे हो, ये तो प्रॉब्लम नहीं है। गुड लेसन प्रिपरेशन, अच्छा टीचिंग स्टाइल, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है कि जब टीचिंग स्टाइल ही इंटरेस्टेड ना हो तो बच्चों के लिए क्या हो सकता है, चैलेंज हो सकता है ना, कि उनकी क्लास में जो टीचर पढ़ा रहा है उसका स्टाइल ही बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं है। So it can be a challenge, okay.
आगे बढ़ेंगे, excessive use of mother tongue, अगर बहुत ज्यादा मदर टंग को यूज किया जाए तो क्या होगा? तो यहाँ पर देखो एक्सेसिव यूज के अकॉर्डिंग आपसे पूछा गया था, तो ऑलवेज वो चैलेंज हो जाता है। हम हमेशा कभी भी ज्यादा मदर टंग को यूज नहीं करते हैं। एक वर्ड आता है जिसमें कहा जाता है कि मदर टंग को ज्यूडिशली यूज करना चाहिए, मतलब विवेकपूर्ण तरीका होना चाहिए मदर टंग को यूज करने का, because कहीं ना कहीं हम टारगेट लैंग्वेज को सिखा रहे होते हैं, हम सेकेंड लैंग्वेज को टीच करते हैं, वहां पर अगर हम एक्सेसिव मदर टंग यूज करेंगे तो कहीं ना कहीं बच्चा इन दोनों को नहीं सीख पाएगा, इसीलिए इसे चैलेंज माना जाता है english को सीखने में, ठीक है। तो ये रीजन है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है the teaching material should be accordance to the mental age, should have relevance in real life situations, the statement refers to. अब यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट है जो इससे रिलेटेड होगा? तो देखो कहा गया है कि जो भी आप मटेरियल पढ़ा रहे हो, मटेरियल का मतलब है कि आइटम हो सकता है, लैंग्वेज आइटम हो सकता है, ठीक है। आइटम्स जो आप चूज कर रहे हो वो किसके अकॉर्डिंग चूज कर रहे हो, एज के अकॉर्डिंग या रेलेवेंस के अकॉर्डिंग, उनके रियल सिचुएशन लाइफ से रिलेट करके, यानी कि आप यहाँ सिलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे आपको जो भी पढ़ाना है ना, तो आप ध्यान रखोगे, पहली बात हैबिट का यहाँ पे कोई काम नहीं है, हम यहाँ पे सिलेक्ट कर रहे हैं कि अच्छा मैं जो पढ़ाऊंगी वो, जैसे मान लो मैं ये टेस्ट लेके आई तो यहाँ पे क्या है, मैंने सिलेक्शन का ध्यान रखा ना कि मुझे reet एस्पिरेंट्स के लिए लाना है, या मेरा रेलेवेंस है कि मैं reet एस्पिरेंट्स को ये वीडियो दिखाऊं दूं, या मैं आपके लेवल पेपर के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चंस लाऊं। तो ये क्या है कि एक सिलेक्शन का प्रिंसिपल हम ध्यान रख रहे हैं, ठीक है। बाकी ग्रेडेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी मैटर को क्या करना, सिंप्लीफाई करना, ठीक है। किसी भी मैटर को सिंप्लीफाई करना, सरल बनाना ग्रेडेशन का पार्ट होता है। और कंट्रोल्ड वोकैबुलरी क्या है, जहाँ पे आप शब्दों को सिखाते हो, है ना, वो कंट्रोल्ड है, जैसे ड्रिल करवा दिया, बार बार प्रैक्टिस करवा दी। और सिलेक्शन क्या होता है, चूज करना, ठीक है। पर्टिकुलर क्लास के लिए जब आप किसी चीज को चुनते हैं वो आपका सिलेक्शन है कि क्या पढ़ाना है, what to teach, okay. आगे बढ़ेंगे, अब आपसे एक पैसेज पूछा गया था इस पेपर में, तो आइए देखते हैं इस पैसेज में कैसे कैसे क्वेश्चन आए हुए थे। तो यहाँ पर एक पैसेज पूछा गया, मैं पूरा पैसेज नहीं पढ़ूंगी गाइज, आप चाहे तो वीडियो पॉज करके पैसेज को पढ़िए और खुद से आंसर्स को जरूर लगाइए, ठीक है। मैं सीधा डायरेक्टली आंसर पे चलती हूँ। 76 क्वेश्चन देखो क्या पूछा गया था कि a student of Kalari learns dash philosophy dash attack and self defence. अब देखो पैसेज पढ़ने की भी कोई जरूरत नहीं है because ये आपका लिंकिंग वर्ड से क्वेश्चन पूछा गया, लिंकिंग डिवाइसेस का क्वेश्चन है और वेरी वेरी इजी है। नाइदर नॉर क्या होता है कि ना तो ये ना तो वो, नाइदर नॉर। ईदर और होता है या तो, ठीक है, जैसे या तो ये या तो वो।
एज का मतलब क्या है, एज जब हम एक ही चीज को कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखो क्या होगा, not only but also, ठीक है, सी हो जाएगा कि ना ही बट not only का मतलब है कि a student of Kalari learns not only philosophy, ना कि वो फिलोसफी पढ़ता है बल्कि but also attacks and self defence, उसने सेल्फ डिफेंस भी सीखा है, साथ के साथ फिलोसफी भी उसको आती है। तो यहाँ सही क्या बनेगा, ऑप्शन सी बनेगा, not only but also. Okay, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है Kalaripayattu belongs to India dash karate belongs to Japan. अब आपको सारे वर्ड्स को यहाँ पुट करके रख रहा है, दैट आएगा, इफ आएगा, वेयर एज आएगा या वेन आएगा। तो बहुत आसान है, यहाँ पर अगर हम पढ़ के भी देखें तो वेयर एज का यूज कर रहे हैं। वेयर एज का मतलब क्या है कि आप कंट्रास्ट बता रहे हो, है ना, आप दोनों के अंदर कंट्रास्ट बता रहे हो कि जो कैलरीपट जो आर्ट है वो इंडिया से बिलोंग करता है, जबकि या बल्कि जबकि जो वो है कराटे है वो जापान से बिलोंग करता है। तो यहाँ हम वेयर एज का यूज कर रहे हैं, हम दो चीजों में कंपैरिजन कर रहे हैं कहीं ना कहीं, है ना, बता रहे, कंट्रास्ट दिखा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, some people still dash of Kalari's heavenly origin. अब यहाँ पर सम पीपल यूज हुआ है। अब ये क्वेश्चन आपका कहाँ से आया है, ये क्वेश्चन आपका आया है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट से हम इसको मान सकते हैं, because यहाँ सम पीपल पूछा गया है, कुछ लोग। तो पीपल क्या है आपका, पीपल जैसे अगर आ जाए कैटल, ठीक है, कैटल आ जाए, पीपल आ जाए, या आ जाए पुलिस आ जाए, इस तरह के वर्ड्स अगर आते हैं यहाँ पे ऑलवेज इनको हम प्लूरल में यूज करते हैं। तो पीपल के साथ ऑलवेज प्लूरल वर्ब आएगी। प्लूरल का मतलब ये नहीं है कि आप वहां पे एस लगा के आ जाओगे, नो। प्लूरल का मतलब देखो जो एस होता है वो हम सिंगुलर के साथ लगाते हैं, जैसे ही रीड्स, वो पढ़ता है तो हम ही रीड्स लगाएंगे, ठीक है। और अगर मैं बोलूँ we read तो हम वी के साथ READ लगाऊंगी मैं। तो एस जो है वो सिंगुलर सेंस में हम यूज करते हैं, तो यहाँ एस ना आके क्या आएगा, ओनली क्लेम आएगा, ठीक है, पीपल क्लेम यानी प्लूरल यहाँ पे वर्ब आएगी। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है Kalari dash the oldest martial art to be in existence. तो यहाँ पे वॉज नहीं आएगा, आर भी नहीं आएगा, because singular है, इस आर्ट फॉर्म की बात हो रही है, तो हम यहाँ पे इज के साथ जाएंगे, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है the most suitable title. अब टाइटल इस पैसेज का पूछा गया था कि सबसे सूटेबल क्या होगा, तो यहाँ पर ऑप्शन बी होगा mother of all martial art, क्योंकि यहाँ पर एक ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट की बात की जा रही है, ना ही यहाँ पे टेनिस, टेबल टेनिस इनकी बात नहीं की जा रही है।
नेक्स्ट है Petrarchan is one of the categories of. बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया था कि पेट्रार्कन जो है वो किसकी कैटेगरी है, तो इसमें आंसर क्या होगा, जो ओडे है ये तो आपके सिलेबस में है ही नहीं, तो हम सोनेट्स के साथ जाएंगे, ठीक है। पेट्रार्कन या जिसको हम इटालियन भी कहते हैं, इटालियन या क्लासिकल भी कहते हैं, ठीक है, तो इसका सी हो गया। आगे बढ़ते हैं, 82 क्वेश्चन है number of pure vowels. Pure vowels की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ प्योर का मतलब क्या है, यहाँ पे प्योर का मतलब है जो सिंगल वॉवल्स है, या मैं बोलूँ जो मोनोफ्थोंग है, ठीक है। तो मोनोफ्थोंग्स की संख्या कितनी है, 12 है, इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। और 12 को भी हमने लॉन्ग और शॉर्ट वॉवल्स में आगे इसको किया है, शॉर्ट वॉवल की संख्या 7 और लॉन्ग की संख्या 5, तो यहाँ पे डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर फाइनली, ठीक है। सिंगल वॉवल्स पूछेगा, मोनोफ्थोंग पूछेगा, प्योर वॉवल पूछेगा, दोनों तीनों बातें सेम है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अब देखो यहाँ ये क्वेश्चन पूछा गया था पी टी के, ये थ के लिए होता है, ये स के लिए होता है, ये श के लिए होता है, ह के लिए होता है, ये कौन से वो है, वॉवल्स है या कॉन्सोनेंट्स हैं। तो इम्प्योर को पहली बात कहते हैं ग्लाइड, जो दो वॉवल से मिलके बनता है, जो डबल वॉवल होते हैं उनको हम इम्प्योर कहते हैं। तो यहाँ पे डबल वॉवल तो है ही नहीं, यहाँ तो कॉन्सोनेंट्स है, पी टी के, ये सब कॉन्सोनेंट्स है, तो प्योर वॉवल भी नहीं हुआ ना ही इम्प्योर वॉवल हुआ, प्योर वॉवल मोनोफ्थोंग हो गए। तो यहाँ पे क्या बचा, तो यहाँ पे आंसर जो बनेगा वो क्या बनेगा, वॉइसलेस कॉन्सोनेंट्स, इसका क्या होगा, बी होगा, ठीक है। वॉइस्ड कॉन्सोनेंट्स की संख्या 15 और वॉइसलेस की संख्या 9 होती है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन में भी गलत दिया गया था, पूरे पूरे वॉवल्स भी नहीं दिए गए, ठीक है। लेकिन आपको ये याद रखना है कि voiced consonants are 15 and voiceless are 9। तो यहाँ पे आंसर क्या बनेगा, यहाँ पे बी बनेगा। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि ट्रांसक्रिप्शन बताना है इस वर्ड का, वाटर, वाटर का ट्रांसक्रिप्शन आपसे पूछा गया था, ठीक है। तो फटाफट से देखिए कि क्या आपको लग रहा है वाटर का ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। तो देखो वाटर में वो ओ का साउंड है, अगर आप वाटर को तोड़ेंगे वो ओ का साउंड है, तो ये पहली बात ओ जो होता है ये तो कॉन्सोनेंट हुआ, ओ वो तो ओ नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे साउंड बताना है, ये जो ई दिया हुआ है इसका मतलब ए होता है, ठीक है। तो वे नहीं हुआ, ऊ तो हुआ ही नहीं, तो यहाँ क्या बचा, सी बचा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में आपको अलग वर्ड बताना है। अब देखो गाइस, जिसने भी ये क्वेश्चन किया है, ये जो क्वेश्चन पेपर में देख रही हूँ ना, तो जिसने भी ये क्वेश्चन किया है ना, इस क्वेश्चन को गलत तरीके से किया है, मतलब ऐसे ट्रीट नहीं करना है आपको इस क्वेश्चन को। इन्होंने क्या किया कि इन्होंने ना यहाँ पे लिख दिया, जैसे REACH rich लिख दिया, फिर यहाँ पे इसको REAP है तो इसको रैप लिख दिया, ये रैप ना हो कि इसको रीप बोलते हैं, ठीक है, this is reap.
ये वाला बड़ी की मात्रा आएगी। और ये क्या है, रीड, तो ये लिखा भी गलत है, इसमें रीड आएगा, ठीक है। और ये आपका क्या है, रीच, तो रीच, रीप, रीड, सब में बड़ी ई की मात्रा है ये वाला, ठीक है, ये वाला आपका ट्रांसक्रिप्शन होगा। ये आपका क्या है, रिच, रिच में आपका ये वाला आएगा सिंपल, ठीक है। तो यहाँ सी वाला अलग है, तो आपको भी ऐसे करना है कि ऐसे लिख के नहीं देखना है आपको, आपको वॉवल्स को देखना पड़ेगा कि कौन सा वॉवल साउंड अलग है वर्ड्स में, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पे आपको बताना है which literary device is used. अब ये है sessions of sweet silent thought, तो एस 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 की रिपीटिशन हो रही है, जहां भी कॉन्सोनेंट साउंड्स की रिपीटिशन होती है एलिटरेशन होता है, और इसको हम कहते हैं हेड राइम, हेड राइम भी इसको हम बोलते हैं, ठीक है। एलिटरेशन है, ए उसका करेक्ट हो जाएगा आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है आपको इसमें बताना है कौन सा लिटरेरी टर्म यूज हुआ है, ठीक है। If aught of autumn stop और पेस्ट्रॉल सॉन्ग। अब आप ध्यान से देखो, यहाँ कहीं ना कहीं वॉवल्स रिपीट हो रहे हैं, aught, autumn, stop, pastoral, song, ओ ओ ओ, ओ की रिपीटेशन हो रही है, वॉवल्स रिपीट हो रहे हैं, तो एसोनेंस हो गया। एसोनेंस को हम वोकलिक राइम भी बोलते हैं, ठीक है, वोकलिक राइम बोलते हैं, जहाँ पे वॉवल्स क्या होते हैं, रिपीट होते हैं, जहाँ पे वॉवल्स रिपीट होते हैं वर्ड्स के बीच या इनिशियल, वहां पे एसोनेंस होता है। आगे बढ़ेंगे, she was a phantom of delight. अब यहाँ कहा गया कि she was a phantom of delight, कौन सा यहाँ पे आना चाहिए, तो उसको कहा कि वो तो भाई फैंटम है, तो उसको क्या कहा गया यहाँ पे, उसको डिनोट किया गया है फैंटम ऑफ डिलाइट से, यानी यह मेटाफर है, ठीक है, मेटाफर जिसे इम्प्लाइड भी कहते हैं, इम्प्लाइड सिमिली, इम्प्लाइड सिमिली या कंडेंस्ड, कंडेंस्ड तरह की सिमिली इसको कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सी हो जाएगा correct. As green as emerald, तो एज और एज से क्या कर रहे हैं, कंपैरिजन कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिमिली आ गया। जहां पे भी आपका लाइक आ जाए, एज आ जाए, सो आ जाए, और इसका यूज करके अगर आप दो अनलाइक थिंग में, दो डिफरेंट थिंग में अगर आप कंपैरिजन कर रहे हो जो अलग अलग है, वहां पे सिमिली होता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, लास्ट क्वेश्चन है हमारा, peace hath her victories no less renowned than war. अब यहाँ पे किसको पर्सोनिफाई किया है इस पूरे उसमें स्टेंजा में, तो यहाँ पे किसको पर्सोनिफिकेशन किसका किया गया, पर्सोनिफाइड क्या है, जहाँ पे आप ह्यूमन क्वालिटी दे देते हैं किसी भी नॉन लिविंग थिंग को या किसी भी एब्स्ट्रैक्ट थिंग को। तो पीस हैथ हर, अब पीस को क्या बोला, हर, यानी कि उसकी तुलना कर रहे हैं, सर्वनाम लगा रहे हैं यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पे पीस को पर्सोनिफाई किया गया, उसको क्वालिटी दी गई है, तो यहाँ पे सी हो जाएगा करेक्ट। ओके सो गाइज, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन पेपर कंप्लीट होता है लैंग्वेज 2 का।
I hope कि इस पेपर से आपको आइडिया लगा होगा कि किस तरह के क्वेश्चन आपके आए हुए थे और कैसे आपको इनको डील करना है, एंड जो भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा चीज़ें हैं I hope आपको वो सब समझ में आई होंगी। अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो इसको लाइक करो, सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिए सभी लोग, और इसी तरह सपोर्ट करते रहे। सब्सक्राइब करें if you are new to this channel, and mock test series अगर आपको ज्वाइन करनी है तो ज़रूर आप मॉक टेस्ट की जो भी सीरीज़ है, अभी जितने भी आपके पास रिमेनिंग डेज हैं उसमें आप मेरी टेस्ट सीरीज़ ज़रूर ज्वाइन करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thank you so much guys, keep watching.